नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ Mushroom खाने के फ़ायदों के बारे में। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। Mushroom में कई ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जिनकी शरीर को बहुत आवश्यकता होती है। साथ ही ये फाइबर का भी एक अच्छा माध्यम है। कई बीमारियों में Mushroom का इस्तेमाल दवाई के तौर पर किया जाता है। यह कई लोगों के लिए भी एक अच्छा होता है क्योंकि इसमें कैलोरीज ज़्यादा नहीं होती। Mushroom में कई महत्वपूर्ण खनिज और विटामिन पाए जाते हैं। इसमें vitamin B, D, potassium, copper, iron और सेलेनियम की पर्याप्त होती है। इसके अलावा Mushroom में एक ऐसा खास पोषक तत्व पाया जाता है जो मांसपेशियों की सक्रियता और याददाश्त बरकरार रखने में मदद करता है और बेहद फ़ायदेमंद होता है। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ Mushroom खाने के फ़ायदे। Mushroom में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर होते हैं जो बढ़ती उम्र के लक्षणों को कम करने और वज़न घटाने में सहायक होता है। Mushroom में मौजूद तत्व रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं। इससे सर्दी जुकाम जैसी बीमारियां जल्दी जल्दी नहीं होती है। Mushroom में मौजूद सेलेनियम इम्यूनिटी सिस्टम के रिस्पॉन्स को बेहतर बनाता है। Mushroom विटामिन डी का भी एक बहुत अच्छा माध्यम है। यह विटामिन हड्डियों की मजबूती के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। नियमित तौर पर Mushroom खाने पर हमारी आवश्यकता का 20% विटामिन डी हमें मिल जाता है। Mushroom में बहुत कम मात्रा में कार्बोहाइड्रेट होते हैं जिससे वह वज़न और ब्लड शुगर लेवल नहीं बढ़ाता। अगर आपको आपका शरीर स्वस्थ रखना है तो आपको डेली Mushroom खाना चाहिए। इससे आपका शरीर बहुत ज़्यादा स्वस्थ रहेगा। Mushroom में बहुत कम मात्रा में कोलेस्ट्रॉल होता है और इसके सेवन से काफ़ी वक्त तक भूख नहीं लगती। इसके अलावा Mushroom को बालों और त्वचा के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है। वहीं कुछ स्टडीज़ में Mushroom के सेवन से कैंसर होने की आशंका कम होने की बात तक कही गई है। तो देखा फ्रेंड्स, आपने Mushroom खाने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you friends, मिलते हैं अब अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।